चाहे कुछ भी हो जाए, हम राजस्थानियों को खाना खाने के बाद में कुछ तो मीठा चाहिए ही होता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गर्मियों की बहुत ही स्पेशल मिठाई Mango Milk Cake, यानी कि आम का kalakand. एकदम यूनिक रेसिपी है जो इतने आसान तरीके से शायद यूट्यूब पे न तो किसी ने बताई होगी, ना ही आपने इतना आसान तरीका कहीं देखा होगा। ना कोई चाशनी, ना कोई घी, ना कोई कंडेंस Milk और ना ही घंटों तक पकाना और ना ही कोई मावा, ना पनीर। बिल्कुल सरल तरीके से और सिर्फ तीन चीज़ों से आप ये kalakand बनाकर तैयार कर देंगे। बशर्ते कि आप वीडियो के सारे स्टेप्स देखना बिल्कुल मिस न करें। तो अभी आम का मौसम है तो ये मिठाई बनाना तो बनता ही है, वो भी इतना आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं हम ये यमी यमी और इजी क्विक kalakand बनाना। उसके लिए सबसे पहले एक हैवी बॉटम पैन लेंगे, गैस की फ्लेम ऑन करेंगे। यहाँ इसमें थोड़ा सा पानी डाला था, एक दो स्पून के बराबर। और फिर यहाँ इसमें फुल फैट Milk हम ऐड करेंगे। कोई सा भी Milk आप ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, पर गाढ़ा Milk होगा तो उतना ही आसानी से और जल्दी आपका kalakand बनकर तैयार होगा। अब मैंने यहाँ हापुस आम की प्यूरी ली है, आप कोई भी आम ले सकते हैं जो अवेलेबल हो, पर अगर खट्टा मीठा आम होगा तो उससे आपका kalakand एकदम परफेक्ट टेक्सचर बनेगा। या आप देशी आम का पल्प भी ले सकते हैं, उसका भी बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। यहाँ आज मैंने आपको बोला बिना पनीर के, बिना मावे के kalakand बना रही हूँ। तो देखिए अगर खट्टा आम इसमें ऐड करेंगे तो टेक्सचर एकदम परफेक्टली, दूध भी इसका कर्डल हो गया है। देखिए दाने नज़र आ रहे हैं आपको, तो बिना कुछ डाले दूध कर्डल हो जाता है। यहाँ इसमें आप एलम भी ऐड कर सकते हैं अगर आपका दूध सही से कर्डल नहीं होता है तो। और बहुत ही अच्छा सा दाना बनके तैयार हो गया है। इसमें पनीर वाला जो दाना होता है, दूध फट गया है और बहुत अच्छा दाना बन गया है। अब यहाँ इसमें Milk Powder मैंने ऐड किया है अमूल का। आप कोई सा भी Milk Powder ऐड कर सकते हैं और Milk Powder डालना भी बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन उससे बहुत ही अच्छा इसका टेक्सचर आएगा और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। Milk cake है तो उसमें Milk Powder अगर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको गाढ़ा, जितना गाढ़ा कर सकते हैं उतना गाढ़ा आप कर लीजिएगा। उसमें थोड़ा सा आपको बॉईल ज़्यादा करना पड़ेगा अगर Milk Powder ऐड नहीं करेंगे। देखिए इसका टेक्सचर गाढ़ापन आ गया है इसमें और बहुत ही अच्छे से इसमें दाने पड़ गए हैं, देख सकते हैं आप।
बहुत अच्छा सा हमारा जल्दी से 10 मिनट में हमारा जो ये है आ, kalakand है बनकर तैयार हो जाएगा mango kalakand. थोड़ा सा सावधानी रखिएगा इसमें, जब ये लास्ट स्टेज पे आएगा तो इसमें छींटे उड़ सकते हैं, तो थोड़ा सा दूरी बनाए रखें। ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब तब तक हम इसमें ग्रीस कर लेंगे कोई भी कंटेनर या जिसमें भी आपको ये kalakand सेट करना है वो सारी चीज़ों को हम ग्रीस करके रख देंगे। यहाँ मैंने कांच का बाउल लिया है, एक स्टील का प्लेट है, उसमें भी आप इसको जमा सकते हैं। अगर आपके पास इसका मोल्ड नहीं है, बर्फ़ी मोल्ड, तो आप नॉर्मल स्टील की कोई भी स्क्वायर शेप की प्लेट या जो भी आप प्लेट चाहें उसमें आप जमा सकते हैं। ये ग्रीस कर लिया है, देखिए ऑलमोस्ट ये लास्ट स्टेज पे है। इसकी देख सकते हैं आप कंसिस्टेंसी, बिल्कुल गाढ़ापन आ गया है इसमें kalakand में। अब इसी स्टेज पे हम स्वाद अनुसार चीनी इसमें ऐड करेंगे। चीनी आम की मिठास पे भी डिपेंड करती है, अगर आपका आम मीठा है तो चीनी कम लगेगी और आप जितना भी मीठा खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। अब आप लास्ट स्टेज पे थोड़ा सा वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें घी डाला है। घी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन उससे होगा क्या, देखिए शाइन आ गया है kalakand में, कितना अच्छा सा शाइन इसमें आ गया है kalakand में हल्का सा घी डालने से। लीजिए हमारा kalakand कुछ ही मिनटों में बनकर तैयार हो गया है। अब हम बर्फ़ी को सेट कर देते हैं। इसको हम कुछ घंटे के लिए फ्रिज के बाहर भी रख सकते हैं या फिर ठंडा होने पे फ्रिज के अंदर घंटे दो घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दें, या फिर दो तीन घंटे आप बाहर भी रखेंगे तो भी ये आसानी से सेट हो जाएगा। कितना अच्छा सा हमारा kalakand बनकर तैयार हुआ है। तो अगर आपको मैंगो लवर हैं मेरी तरह और आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो जल्दी से आप भी ट्राई कर दीजिए मैंगो सीज़न जाने से पहले। और अगर हाँ मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आती है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो जल्दी से कर दीजिए महकता ज़ायका चैनल को सब्सक्राइब और नीचे लगी बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिए ताकि आप देख सकें मेरी न्यू अपकमिंग रेसिपीज़। तो फिर से मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Till then bye, take care, thank you for watching, have a wonderful day.